शार्क का एक ऐसा दुश्मन जो उसके नाक में घुसकर उसका दिमाग खा लेता है और वो कौन सा इसा जू है जिसके मूँ में एक नहीं बल्कि दो जबड़े होते हैं आईए जानते हैं जब एक डीब सी क्यामेरा दो शार्क को फिल्मा रहा था तभी उनमें से एक शार्क डरावने तरीके से तड़पने लगी जिसके कुछी मिनिट बाद वो मारी गई एक अजीबर भयानक सजी उसके सिर पर चिपका हुआ था जाइंड आईसो पॉट ये पासो से साथ हजार फीट समुदर की गहराई में पाए जाते हैं इसके आट मुके जबड़े इस तरह से बने हुए होते हैं कि मोटी से मोटी तोचा को भी फाड सकते हैं इसलिए कभी कबार शार्क को भी लपेटे में ले ले लेते हैं जिसके कुछी दिनों बाद वहाँ पर हजार से भी ज्यादा लेपड शार्क मरी हुई मिली वेगैनिको ने जब उनके सिर को काट कर देखा तो उनके नाग के अंदर से कुछ माइक्रो औरगैनिजम जा रहे थे जो कि शार के ब्रेन के अंदर घुस कर एक एसिट की तरह उसे खा रहे थे और ये था प्रोटोज हुआ सिंगल सेल औरगैनिजम जब भी कोई बड़ा शिकार करती है तब उसे पकड़ने के लिए एक जबड़ा होता है और उसे अंदर किचने के लिए दूसरा